च 411 तुम्हें दर्द की जगह मज़ा आएगा। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट ज़रूर करें, बुक को रेटिंग भी ज़रूर दें। अंशा चीखते हुए जाग जाती है। अंशा जब अपनी आंखें खोलती है तो खुद को घेरा पाती है। अंशा क्यूट सा फेस बनाकर नींद भरी आवाज़ में बोली, मुझे एक अनार के पीछे आप पांच बीमार कैसे पड़े हैं? मुझे ना चैन से सोने देते हैं और ना चैन से जागने देते। आलू अंशा के पेट पर बैठकर क्यूट फेस बनाकर बोली, मम्मा आप छपने में का बोल रही थी? अंशा आलू की बात सुनकर विक्रांत की तरफ देखकर पूछती है, हब्बी क्या मैं नींद में बड़बड़ा रही थी? विक्रांत हाँ मैं सिर हिलाता है। विक्रांत की बात सुनकर अंशा घबरा जाती है। अंशा विक्रांत को अपनी घबराई नज़रों से देखकर पूछती है, हब्बी मैंने क्या क्या बक दिया? विक्रांत अंशा को परेशान करने के लिए बोला, तुमने सब कुछ बक दिया है। अंशा विक्रांत की बात सुनकर शर्म से अपने चेहरे पर ब्लैंकेट ढक लेती है। आलू अंशा के चेहरे से ब्लैंकेट हटाकर बोली, मम्मा अब उठ जाओ, मेले को घूमने जाना है। अंशा चैन की सांस लेती है। विक्रांत बेबीस और आलू को उसकी नैनी को सौंप देता है और खुद अंशा को अपनी गोद में उठाकर बाथरूम में ले जाता है। अंशा विक्रांत की गोद में छटपटाते हुए बोली, हब्बी आप मुझे नीचे उतराए, मुझे पता है आप शावर के बहने मेरा विकार करने लिए हो। विक्रांत टेढ़ी मुस्कान मुस्कुराते हुए अंशा को फर्श पर खड़ा करके बोला, स्वीट हार्ट अब तुम अपने हब्बी को समझने लगी है और अगर मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा तो अपने मोम डैड से किया प्रॉमिस कैसे पूरा करूँगा? अंशा कंफ्यूज नज़रों से विक्रांत को देखकर पूछती है, कौन सा प्रॉमिस? विक्रांत अंशा को शावर के नीचे खड़ा करके सेक्सुअल वॉइस में बोला, उनको दोबारा दादा दादी बनाने का प्रॉमिस। अंशा विक्रांत की बात सुनकर शर्म से लाल हो जाती है और विक्रांत को देरे से धक्का देकर बाथरूम से बाहर भागती है। अंशा इससे पहले बाथरूम के डोर के पास पहुंचती, उससे पहले ही विक्रांत अंशा की नाजुक कलाई पकड़ लेता है। अंशा शर्म कर धीमी आवाज़ में बोली, हब्बी अभी नहीं, मेरे अंदर आपको झेलने की ताकत नहीं है। विक्रांत अंशा के कंधे पर किस करके सेक्सुअल वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट बहुत प्यार से सब कुछ करूंगा, तुम्हें दर्द की जगह मजा आएगा। विक्रांत की बात सुनकर अंशा की तो शर्म से हालत ही खराब हो जाती है। विक्रांत कितना भी प्यार से रोमांस शुरू करके पर धीरे धीरे विक्रांत वाइल्ड हो ही जाता था। अंशा का नश विक्रांत बाबू के सिर पर कुछ ऐसा सवाल था कि विक्रांत को दिन रात बस अंशा विक्रांत को ही प्यार करते रहना चाहता था। विक्रांत एक झटके में अंशा को दीवार से सट कर शिवार ऑन कर देता है और शावर से गर्म पानी गिर रहा था। अंशा ने विक्रांत की वाइट शर्ट जो पहनी हुई थी वो पानी से भीगने पर ट्रांसपेरेंट हो जाती है। विक्रांत अंशा से तीन कदम दूर खड़े होकर अंशा को अपनी डिजायर भरी नजरों से देख रहा था। विक्रांत अंशा को ऊपर से नीचे तक देखकर टेढ़ी स्माइल करते हुए सेक्सुअल वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट, आलू के पैदा होने के बाद तो तुम्हारी फिगर और भी ज़्यादा निखर गई है। अंशा विक्रांत की बात सुनकर अपने माथे पर हाथ रखकर बोली, हब्बी आपने क्या सुबह सुबह नश किया है? आलू के पैदा होने पर मेरा सेक्सी फिगर बिगड़ गया, ये देखो मेरा पेट मोटा हो गया है। विक्रांत अंशा की नौटंकी से हल्का सा मुस्कुराते हुए बोला, स्वीट हार्ट, तुम्हें नहीं पता, तुम बल्कि खूबसूरत हो, और अगर तुम कभी मोटी हो भी गई तो मेरा प्यार तुम्हारे लिए बढ़ेगा ही, घटेगा नहीं। अंशा शर्म कर अपना चेहरा अपने हाथों में छुपा लेती है। विक्रांत अंशा के करीब आकर उसके हाथ उसके चेहरे से हटाकर सेक्सुअल वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट, तुम शादी के पाँच साल बाद भी बिल्कुल नई नवेली दुल्हन की तरह शर्माती है। तभी अंशा के दिमाग में एक बात आती है। अंशा विक्रांत की मस्कुलर चेस्ट पर अपने रंगीन नाखूनों सेक्सुअल वे में घूमते हुए पूछती है, हब्बी एक बात बताए, अगर मैं आपकी ज़िंदगी में न आती तो आप किससे शादी करते? अंशा विक्रांत के जवाब सुनने के लिए एक्साइट थी। विक्रांत को अंशा को परेशान करने में बड़ा मज़ा आता था। विक्रांत गहरी सांस लेकर बोला, अगर तुम मेरी ज़िंदगी नहीं आती तो दो चार लड़कियां मैंने सिलेक्ट करके रखी थी, जो मुझे ज़्यादा पसंद आती, मैं उससे शादी कर लेता। विक्रांत की बात सुनकर अंशा मुंह फूल कर बोली, तो मैं स्पेशल नहीं हूँ? अंशा का मुंह रोने जैसा हो चुका था। विक्रांत अंशा को और परेशान करते हुए बोला, उन लड़कियों में से एक तो यही लंदन में रहती है, तुम चाहो तो मैं तुम्हें उस लड़की से मिलवा सकता हूँ। विक्रांत की बात सुनकर अंशा उसकी मस्कुलर चेस्ट पर मुंह के मारते हुए रोते हुए बोली, ए ए मुझे तो कॉलेज के पास जो समोसे वाले अंकल थे उनके बेटे से शादी कर लेनी चाहिए थी। काम से काम मुफ्त में मुझे मेरे फेवरेट समोसे तो रोज खाने को मिलते, आपके साथ मुझे क्या मिला? शादी से पहले ही तीन बच्चे, ए और आपका ढेर सारा ठरकीपन, और शादी के बाद वो भालू मिला जिसकी वजह से मेरी कमर का कमरा बन गया। विक्रांत अंशा की किसी और से शादी करने वाली बात सुनकर गुस्सा हो जाता है और अंशा की अभी बात पूरी भी नहीं हुई थी कि विक्रांत उसके होठों पर अपने होंठ रख अंशा की बोलती बंद कर देता है। अंशा को विक्रांत से इस रिएक्ट की उम्मीद नहीं थी। अंशा आंखें फड़कर विक्रांत को ही देख रही थी। विक्रांत अंशा के होठों का रस पीते हुए उसकी शर्ट फड़कर उसकी बॉडी से अलग कर देता है और उसके बाद विक्रांत अंशा के होठों छोड़कर अंशा की गर्दन पर आकर मदहोश भरी आवाज़ में बोला, स्वीट हार्ट, आज रात तुम्हारे लिए मैंने एक सरप्राइज प्लान किया है।
तुम अपने इस दूसरे हनीमून को हमेशा याद रखोगी। अंशा अपनी साँसें संभालते हुए बस घबराए नजरों से विक्रांत को देख रही थी। अंशा को पता था विक्रांत और उसका उसके सरप्राइज कभी सीधे नहीं होते। विक्रांत अंशा की गर्दन से नीचे की ओर बढ़ जाता है। विक्रांत अंशा के पेट पर आकर बाइट करने लगता है। अंशा मदहोशी में अपनी गर्दन इधर उधर घूमने लगती है। अंशा के हाथ विक्रांत के कंधों पर कस गए थे और अंशा मदहोश भरी सिसकियां में विक्रांत का नाम ले रही थी। विक्रांत अंशा की सिसकियां में अपना नाम सुनकर टेढ़ी मुस्कान मुस्कुराते हुए नीचे की ओर बढ़ जाता है। पूरे एक घंटे तक विक्रांत को ऐसे ही पैशनेट होकर प्यार करता है। वही अंशा थक कर विक्रांत की मस्कुलर चेस्ट पर सिर रखकर खड़ी थी। अंशा अपनी बेकाबू सांसों को संभालते हुए विक्रांत से बोली, आपको क्या मुझे अपने पैरों पर चलते देखना अच्छा नहीं लगता? अब मैं लड़खड़ाते हुए चलूंगी तो आपको तो बहुत अच्छा लगेगा। और आलू और सैंडी हमेशा की तरह जासूस की तरह मुझसे पूछताछ करेगी, मम्मा आपसे क्यों चल रही हो? आपकी वजह से डैडी मुझे नहीं आपको अपनी गोद में लेंगे। विक्रांत अंशा की पीठ प्यार से सहलाते हुए बोला, स्वीट हार्ट तुम मुझे अपनी क्यूटनेस से फिर से सिड्यूस कर रहे हो। अगर मैं फिर से तुम्हारे करीब आया तो इसमें तुम्हारी गलती हो होगी। अंशा विक्रांत की बात सुनकर घबरा जाती है। विक्रांत का तो कोई भरोसा भी नहीं था, वो जो बोल रहा था वो वो कर सकता था। अंशा बस शांत होकर विक्रांत के सीने से लगी रहती है और एक घंटे बाद विक्रांत अंशा को गोद में लेकर बाथरूम से बाथरोब पहनाकर बाहर आता है। विक्रांत अंशा को ड्रेसिंग टेबल की चेयर पर बैठकर उसके बाल हेयर ड्रायर से सूखता है। अंशा विक्रांत की केयर देखकर खुद को हमेशा दुनिया की सबसे लकी लड़की मानती थी। फिर विक्रांत अंशा के बालों को कोम भी करता है। अंशा चेयर से लड़खड़ाते हुए खड़ी होती है और विक्रांत के हाथ से कोम लेकर मासूमियत से बोली, हब्बी अब आपकी बारी है, आज मेरा भी मैंने हब्बी की केयर करने का मन है, तो अब आप चेयर पर बैठ जाए। विक्रांत अंशा की बात मान लेता है। विक्रांत चेयर पर बैठ जाता है और अंशा हेयर ड्रायर से विक्रांत के बाल सूखते हुए एक रोमांटिक सॉन्ग गाने लगती है और विक्रांत आंखें बंद करके अंशा का सॉन्ग सुनने लगता है। वही आलू जो रेडी हो चुकी थी और विक्रांत और अंशा के पास आई थी, वो विक्रांत को अंशा का सॉन्ग मजे लेकर सुनते देखकर गुस्से में क्यूट फेस बनाकर बोली, डैडी आपने मेले को तो गाना गाने छे मान कर दिया। जिम में छब मेला गाना चुनना चाहते थे, पर आप मेले को गोदी में उठाकर जबरदस्ती लेकर आ गए और आपने भी मेला गाना नहीं चुनना और अब आप मम्मा की मोए कन्वे जैसे आवाज़ के गाने चुन रहे हो। आलू का लेक्चर सुनकर अंशा और विक्रांत पीछे मुड़कर कर देखते हैं तो आलू को अपनी कमर पर हाथ रखकर खड़ा देखते हैं।
Ansha hair dryer dressing table पर रखकर आलू को जानबूझकर चिढ़ाते हुए विक्रांत के बालों पर किस करके बोली, मिस अलीशा ओबरॉय, ये मेरे विक्रांत सर हैं, तो ये सिर्फ मेरी कन्वे जैसी आवाज़ में ही गाने सुनेंगे, तुम अपनी मीठी आवाज़ किसी और को जाकर सुनाओ। आलू अपनी हारी आंखों से अंशा को घूरते हुए बोली, जे मेरे डैडी हैं, जे मेरा गाना छुनेंगे, आप अपने मॉय कन्वे वाले आवाज़ को बेबीज को छुनाओ। विक्रांत अंशा और आलू को अपना गाना सुनने के लिए एक दूसरे से झगड़ते देखता है तो विक्रांत जैसे खड़ा होकर बोला, तुम दोनों झगड़ा बंद करो, कार में एक साथ मिलकर मुझे अपने गाने सुना, अब मेरी स्वीट हार्ट और आलू बाबू खुश हैं। आलू अंशा को घूरते हुए विक्रांत के पास आकर उसका बड़ा सा हाथ पकड़कर बोली, अच्छा है आपने मेले को समझ दिया, वरना आज आपकी छींट हॉट को मैं उठाकर मटक पटक देता। आलू आलू की बात सुनकर गुस्से में दांत भींच कर बोली, बदमाश लड़की रुको तुम, तुम्हें तो मैं उठाकर पटकती हूँ। विक्रांत आलू को घूरते हुए बोला, आलू बाबू मम्मा से सॉरी मांगो, मैंने आपको बताया था ना, कभी भी अपनी मम्मा की डिसरिस्पेक्ट नहीं करते। विक्रांत की बात सुनकर आलू अंशा से बोली, सॉरी मम्मा, मेले को छफा माफ कर दो। अंशा आलू की क्यूटनेस से पिघल जाती है और आलू को अपने पास बुलाती है। आलू अंशा के पास आकर उसकी कमर से लिपट जाती है। फिर विक्रांत और अंशा भी रेडी हो जाते हैं। विक्रांत ने आज ब्राउन शर्ट और जीन्स की पैंट और शर्ट के ऊपर लेदर की ब्लैक जैकेट पहन रखी थी। विक्रांत ने अपने बाल जाल से सेट कर रखे थे और विक्रांत ने अपनी आंखों पर सेड लगा रखे थे और हाथ में ब्रांडेड वॉच पहन रखी थी। वहीं अंशा ने भी ऑरेंज कलर का टॉप और जीन्स और ब्राउन कलर का ओवरकोट पहना था। अंशा ने अपने बाल खुले छोड़े थे और मांग में सिंदूर बाहर कर लिया था और मेकअप के नाम पर बस पिंक कलर की लिपस्टिक लगा रखी थी। अंशा नेचुरली ही इतनी खूबसूरत थी कि उसको मेकअप की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। वही अंशा आलू को मन की कैप पहनते हुए बोली, आलू नालायक, अगर ये कैप उतर कर फेंकी तो बॉम्ब लाल कर दूंगी। आलू उम्मीद भरी नजरों से विक्रांत की तरफ देखती है कि विक्रांत आलू को मन की कैप उतरने को बोल देगा, पर विक्रांत तो आलू को हाथों में ग्लव्स पहनते हुए कोल्ड वॉइस में बोला, आलू बाबू बाहर बहुत सर्दी है, आप जैसे बेबी बीमार पड़ सकते हैं। आलू एक नज़र बेबीज को देखती है तो पाती है आज तो अंशा ने उनको भी अच्छे से गर्म कपड़े, जूते, कैप पहना रखे थे। आलू बेबीज को देखकर खुश हो जाती है, एक वही जोकर नहीं लग रही है। फिर विक्रांत आलू को गोद में उठाकर बोला, अब चलें। फिर वो सब लंदन आए रेडी के लिए निकल जाते हैं। वही कार में आलू विक्रांत और अंशा को अपना फेवरेट सॉन्ग सुन रही थी और विक्रांत और अंशा आलू की टोटली आवाज़ के गाने सुनकर खुश हो रहे थे।
च 412 मेरे थर की हब्बी बस बस कितनी फ्लटिंग करोगे। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट ज़रूर करें, बुक को रेटिंग भी ज़रूर दें। इस वक्त विक्रांत और अंशा अपने बच्चों के साथ लंदन आए की रेड ले रहे थे। आलू के कहने पर विक्रांत ने पूरे आधे घंटे तक राइट ले। आलू इस वक्त बहुत खुश हो रही थी, खुशी से चिल्ला रही थी। वहीं विक्रांत ने अपने इस हनीमून ट्रिप की फ़ोटो और वीडियो बनाने के लिए एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर को रखा था। फोटोग्राफर ओबरॉय फैमिली की बहुत ही नेचुरल और ब्यूटीफुल फ़ोटो खींच रहा था। विक्रांत अंशा के साथ बिताए गए हर के खूबसूरत पल को कैद कर लेना चाहता था। विक्रांत ने अपने फास्ट हनीमून ट्रिप की ऐसी ही खूबसूरत यादों को फ़ोटो और वीडियो के ज़रिए अपने पास संजो कर रखा था। विक्रांत और अंशा अपने बच्चों के साथ दूसरी जगह घूमने निकल जाते हैं। वही कार में आलू विक्रांत और अंशा के बीच में बैठी थी और अपने लर्निंग टब में तीन का टेबल सुन रही थी। वही विक्रांत इस वक्त अपनी प्रिंसेस को लाड लाड रहा था। विक्रांत सैंडी को अपनी गोद में लेकर बैठा था। उसके माथे पर किस करके प्यार से पूछता है, मेरी प्रिंसेस खुश तो है ना? सैंडी क्यूट तरीके से स्माइल करते हुए हाँ बोलती है। विक्रांत सैंडी को अपने सीने से लगा कर बैठ जाता है और सैंडी की पीठ पर सहलाते हुए अपनी आँखें बंद कर लेता है। वही अंशा भी बड़ी बेचना आत्मा थी। अंशा आलू को गुस्से में घूरते हुए बोली, आलू की बच्ची अपने इस टैब को बंद करो। इस मैथ्स की वजह से कॉलेज में मैंने अपने प्रोफेसर से बहुत डांट खाए हैं और अब ये मैथ्स मेरे हनीमून पर मेरे पीछे आ गया। आलू अंशा को चिढ़ाने के लिए अपने टैब की आवाज़ और तेज कर देती है। अंशा गुस्से में आलू से टैब लेकर बोली, नालायक लड़की, वैसे तो तुमसे पढ़ा नहीं जाता, तुम्हारा होमवर्क भी मुझे तुम्हें करवाना पड़ता है और अब देखो हॉलीडे पर आकर भी तुमको पढ़ाई करनी है, वो भी मैथ्स। मैं तुम्हें और इस मैथ्स को अपना हनीमून बर्बाद नहीं करने दूँगी। आलू अंशा को घूरते हुए बोली, मम्मा मिला टैब वापस कर दो, वरना मैं डैडी को बोल दूँगा आप मेरे लिए नए डैडी लाने की बात बोल रही थी। अंशा आलू की बात सुनकर जल्दी से उसके मुंह पर हाथ रखकर धीमी आवाज में उसके कान में बोली, नालायक आलू, क्यों अपने डैडी के अंदर के शैतान को जागना चाहती हो? आलू अंशा से दूर होकर बोली, अगर आप चाहते हो मैं डैडी को ना बताऊं, आप मेरे लिए नए डैडी लाने को बोल रहे थे तो मेरा टैब वापस दो। अंशा आलू को उसका टैब लौट कर मुंह बनाकर बोली, ब्लैकमेल करने में तो बिल्कुल अपने डैड पर गई हो, जैसे तुम्हारे डैडी ने मुझे मेरे दोस्तों के नाम पर ब्लैकमेल करके शादी के लिए हाँ बुलवाया था, वैसे ही तुम भी अब मुझे ब्लैकमेल करके अपनी बात मनवा रही हो। आलू अंशा को चीप चढ़कर वापस टैब में बिजी हो जाती है।
वही विक्रांत बंद आंखों के साथ कोल्ड वॉइस में पूछता है, स्वीट हार्ट आलू अभी क्या बोल रही थी? अंशा अपने माथे पर मारकर मन में बोली, लो शैतान ने सुन लिया, अब तू गई। अंशा मासूमियत भरी आवाज में बोली, हब्बी ये तो तब की बात है जब अपने मुझे घर से निकल दिया था, तब मैंने गुस्से में आलू से ये बोला था। विक्रांत बंद आंखों के साथ कोल्ड वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट तुम्हें तो मैं बैक पर बताता हूँ। अंशा को पता था विक्रांत बस कहने के लिए नहीं बोल रहा, वो रोमांस के वक्त अंशा को बहुत परेशान करने वाला है। अंशा गुस्से में बच्चे बच्चों की तरह आलू की मन की कैप खींचकर बोली, तुम मेरी बेटी नहीं हो सकती, तुम्हें हॉस्पिटल में किसने बदल दिया है? मेरा बाबू तो कोई और ही है। आलू अंशा की बात सुनकर गुस्से में क्यूट फेस बनाकर बोली, आप भी मेरी मम्मा नहीं हो, आपको भी किच ने हॉस्पिटल हॉस्पिटल बदल दिया है। आलू और अंशा के झगड़े को सैंडी और विक्रांत बहुत एंजॉय कर रहे थे। अंशा आलू की बात सुनकर एक बार फिर से उसकी मन की कैप खींचकर बोली, नालायक भालू तुझे तो मैं उठाकर पटक दूंगी और तेरे डैडी भी तुझे बचा नहीं पाएंगे, समझी? आलू अपना टैब ऑफ करके साइड में रख कर अंशा को घूरते हुए बोली, अगर आप मेले को उठाकर मटकोगे पटकोगे तो मेरे डैडी आपको बैट पर मटक दे देंगे। आलू की बात सुनकर विक्रांत के चेहरे पर बड़ी सी स्माइल आ गई थी। वही अंशा मुंह फड़कर अपनी पीदी सी बेटी को देख रही थी। अंशा आलू से हार मान लेती है। अंशा को पता था विक्रांत और आलू से जीतना उसके बस की बात नहीं है। दोनों बाप बेटी एक नंबर के हरामी थे। वही विक्रांत आंखें खोलकर अंशा से स्माइल करते हुए बोला, डीसीपी के पांडा तुम्हें पता है तुम विक्रांत ओबरॉय के भालू से जीत नहीं सकती, फिर क्यों पंगे लेती हो मेरे खूंखार भालू से? अगर मारने का इतना ही शौक है तो सीधे भालू के बाप से पंग लो ना। अंशा विक्रांत की डबल मीनिंग बातों को समझकर शर्म से अपना चेहरा अपने हाथों की हथेलियों में छुपा लेती है। ओबरॉय फैमिली घूम फिर के नाम तक अपने होटल लौट आते हैं। आलू और बेबीज बेबीज के रूम में सो रहे थे। वहीं विक्रांत और अंशा अपने रूम में बेड पर एक दूसरे की बाहों में बैठे थे। विक्रांत अंशा की पीठ सहलाते हुए प्यार से पूछता है, मेरी खरगोशनी को हनीमून पर मज़ा तो आ रहा है ना? अंशा जो विक्रांत के सीने पर सिर रखकर बैठी थी, वो हम मम में जवाब देती है। विक्रांत अंशा शांत देखकर पूछता है, मेरी खरगोशनी थक गई? अंशा अपना चेहरा ऊपर विक्रांत की आंखों में देखकर बोली, थोड़ा सा। विक्रांत अंशा के बालों पर किस करके बोला, तुम कुछ देर सो जाओ, रात को हमें अभय के घर जाना है।
विक्रांत की बात सुनकर अंशा को वर्धन की ज़्यादा आ जाती है। अंशा एक्साइट होकर विक्रांत से बोली, हब्बी आपके दोस्त का बेटा मुझे आपका बचपन लगता है, आपके जैसा तैयार होने का तरीका, आपकी तरह एटीट्यूड, मुझे तो वो लिटिल डेविल लगता है। हब्बी आप मुझे अपनी बचपन की फ़ोटो क्यों नहीं देखते? मुझे आपके बचपन की फ़ोटो स्टेट देखनी है। विक्रांत नाइट स्टैंड से अपना फ़ोन उठाकर उसमें से एक अपनी बचपन की फ़ोटो निकल कर देता है। अंशा विक्रांत की बचपन की फ़ोटो देखकर एक साइड होकर बोली, हब्बी ये आपकी कब की फ़ोटो है? विक्रांत कोल्ड वॉइस में बोला, जब मैं तीन साल का था। अंशा स्माइल करते हुए बोली, हब्बी आप तो हल्के हल्के आलू के जैसे लग रहे हो। विक्रांत अंशा माथे पर किस करके बोला, स्वीट हार्ट मेरी बेटी मेरी तरह ही तो लगेगी। विक्रांत भी अपनी तीन साल की उम्र में क्यूट लग रहा था। अंशा विक्रांत के गाल पर किस करके बोली, हब्बी आप तो बचपन में क्यूट पाए थे। विक्रांत अंशा से फोन लेकर नाइट स्टैंड पर रख कर कोल्ड वॉइस बोला, स्वीट हार्ट बचपन वाले विक्रांत में क्या इंटरेस्ट ले रही हो? इस विक्रांत में इंटरेस्ट लो, ये विक्रांत तुम्हें सब कुछ दे सकता है। अंशा विक्रांत के गाल पर बाइट करके स्माइल करते हुए बोली, मेरे थर की हब्बी बस बस कितनी फ्लर्टिंग करोगे, मैं तो आपकी पहले ही हो चुकी हूँ। विक्रांत अंशा को कसकर अपनी बाहों में भर लेता है। अंशा खिलखिलाते हुए बोली, थर की हब्बी। तभी विक्रांत का फोन बाजने लगता है। विक्रांत अंशा को बाहों में भर हुए ही अपना फोन नाइट स्टैंड से उठाकर रिसीव करता है। फोन के दूसरी तरफ से अभय बोला, ब्रो तुम्हें याद है ना, आज तुम्हें मेरे घर आना है। विक्रांत कोल्ड वॉइस में हम मम बोला है। दो तीन बात करने के बाद विक्रांत फोन डिस्कनेक्ट कर देता है। वही एक घंटे रेट करने के बाद विक्रांत और अंशा शावर लेते हैं। अंशा बाथरोब पहनाकर चेंजिंग रूम में खड़े होकर सोच रही थी कि वो अभय के घर क्या पहन कर जाए। वही विक्रांत जो ब्राउन कलर कोट और उसके अंदर ग्रीन कलर की शर्ट पहन कर तैयार था। विक्रांत अपनी ब्रांडेड रिस्ट वॉच पहनते हुए कोल्ड वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट तुम कुछ भी पहन लो, तुम्हें खूबसूरत ही लगाना है। अंशा की नज़र एक रेड कलर की शिफॉन की साड़ी पर जाती है। अंशा विक्रांत से बोली, हब्बी मैं साड़ी पहन लूं? विक्रांत हम मम बोलकर बाहर चेंजिंग रूम से बाहर चला जाता है। वही अंशा भी साड़ी पहनकर तैयार हो जाती है। अंशा रूम में आकर ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी होकर सबसे पहले अपने बाल बनाकर उनको कल करती है और फिर अपनी मांग को सिंदूर से सजाती है और अपने कानों में छोटे छोटे डायमंड के इयरिंग पहनती है और अपने गले में मंगलसूत्र के पहनती है। वही विक्रांत जो अपने फ़ोन में कुछ कर रहा था, जब उसकी नज़र अंशा पर पड़ती है तो वो अपनी खरगोशनी को एक टक देखता ही रहा जाता है।
अंशा अपने पैरों में हल्की पायल भी पहनती है और चेहरे पर बहुत लाइट मेकअप करती है। विक्रांत टेढ़ी मुस्कान मुस्कुराते हुए अंशा के पास आकर उसकी खुली कमर पर उंगलियों को सेक्सुअल वे में घूमते हुए बोला, स्वीटहार्ट अभी कुछ कमी है। अंशा विक्रांत की बात सुनकर अपने आप को आईने में ध्यान से देखती है। अंशा को तो कुछ भी कभी नहीं लग रही थी। अंशा कंफ्यूज होकर विक्रांत से बोली, हब्बी मुझे तो कुछ कमी नहीं लग रही। विक्रांत ड्रेसिंग टेबल से अंशा का डायमंड जड़ कमर बंद उठाकर अंशा की कमर पर पहनता है और अंशा के कान में गर्म साँसें छोड़ते हुए सेक्सुअल वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट आज ये टूटने वाला है। विक्रांत बात सुनकर अंशा के गाल कश्मीरी सेब की तरह लाल हो जाते हैं। अंशा शर्माते हुए बोली, हब्बी हमें बाहर जाना है, प्लीज अब मुझे ऐसे नोटी नोटी बातें करके परेशान मत करो। विक्रांत अंशा के गाल पर किस करके ओके बोलता है। फिर विक्रांत और अंशा अपने बच्चों को लेकर अभय के मेंशन के लिए निकल जाते हैं। आलू ने रॉयल ब्लू कलर का प्रिंसेस गाउन पहना हुआ था और एक चोटी बना रखी थी। सैंडी ने पिंक कलर की नेक वाली फ्रॉक पहन रखी थी और मैंगो पेप्सी ने वाइट कोट पहन रखे थे। वो लोग एक घंटे में अभय के आलीशान मेंशन पहुंचते हैं। विक्रांत की कार मेंशन में अंदर अंदर करती है। विक्रांत और अंशा अपने बच्चों के साथ जैसे ही अंदर पहुंचते हैं तो देखते हैं वहां पार्टी चल रही थी। अभय विक्रांत को देखकर बोला, ब्रो सरप्राइज। विक्रांत पार्टी में मौजूद लोगों को देखता है तो पाता है वो सब कॉलेज में उसके बैचमेट थे। पार्टी में मौजूद लोगों विक्रांत को देखकर हाउटिंग करने लगते हैं। विक्रांत के कॉलेज की लड़कियां तो विक्रांत को देखकर आज भी अपना दिल हार बैठी थी। उनको विक्रांत पहले से भी ज़्यादा हैंडसम और डैशिंग लग रहा था। अभय और सेलिना विक्रांत और अंशा का वेलकम करते हैं। अभय आलू को अपनी गोद में लेकर वहां मौजूद लड़कियों से बोला, इस क्यूट पाए बच्ची से मिलो, ये है हमारे कॉलेज की धड़कन विक्रांत की बेटी अलीशा। आलू को देखकर सब उसको देखते ही रह गए। वहां किसी को भी यकीन नहीं हो रहा था। उनके कॉलेज का एंग्री यंग मैन जो प्यार शादी को वेस्ट ऑफ टाइम समझता था, आखिरकार उसने भी देर में सही पर शादी कर ली। विक्रांत के बैचमेट के बच्चे तो आलू से बड़े ही थे। विक्रांत का एक दोस्त अंशा को उसकी बगल में खड़े देखकर बोला, विक्रांत साली की जगह पार्टी में बीवी को लाना चाहिए था। विक्रांत तो अभी भी एक्सप्रेस लास्ट फेस के साथ ही खड़ा था और अंशा विक्रांत के कॉलेज के क्लासमेट को ध्यान से देख रही थी। सभी लोगों अंशा को विक्रांत की साली समझ रहे थे। तभी भीड़ को चीरते हुए एक जान पहचान इंसान विक्रांत और अंशा के पास आता है और अंशा के कंधे पर हाथ रखकर पार्टी में मौजूद लोगों से मुस्कुराते हुए बोला, भाई लोगों ये विक्रांत की आधी नहीं पूरी घर वाली हैं, इनसे मिलो, ये है मिसेज अंशा ओबरॉय।
पार्टी में सब लोग हैरान थे। अंशा कमसीन लग रही थी, तीन साल के बच्चे की मां तो दूर दूर तक नहीं लग रही थी। अंशा की खूबसूरत देखा तो वहां मौजूद सभी लड़के दीवाने हो गए थे। सब अंशा की तारीफ करना चाहते थे, पर सबको विक्रांत के गुस्से के बारे में भी बहुत अच्छे से मालूम था। वही विक्रांत अंशा के कंधे से जाने पहचाने इंसान का हाथ हटते हुए बोला, डेनिस तुम यहाँ? डेनिस स्माइल करते हुए बोला, अभय का फ़ोन मुझे आया और मैं भी अपने सभी पुराने दोस्तों से मिलने आ गया। अभय एक मेड से सभी बच्चों को गेम्स रूम में लेकर जाने को बोलता है। किया और वर्धन वहां पहले ही मौजूद थे। च फोर हंड्रेड थर्टीन आलू और वर्धन का आमना सामना। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट ज़रूर करें, बुक को रेटिंग भी ज़रूर दें। विक्रांत डेनिस को घेर रहा था। वही डेनिस विक्रांत से बोला, भाई अब ऐसे क्या घूर रहे हो, कल सुबह की फ्लाइट से इंडिया वापस चल जाऊंगा। विक्रांत कोल्ड वॉइस में बोला, गुड फॉर यू। फिर अभय विक्रांत को अपने साथ ड्रिंक के लिए लिए जाता है। वही डेनिस अंशा से मुस्कुराते हुए बोला, अंशा तुम्हें पता है इस पार्टी में जितनी भी लड़कियां आई हैं वो सब कॉलेज टाइम में भाई के पीछे इस कदर पागल थी कि भाई के साथ वन नाइट स्टैंड के लिए भी तैयार थी, पर भाई ने इनकी तरफ कभी ध्यान नहीं दिया। चलो मैं तुम्हें भाई की दीवानियों से मिलता हूँ। डेनिस की बात सुनकर अंशा क्यूट फेस बनाकर बोली, जीजू विक्रांत सर की किस एक दीवानी ने मुझे पेट में चाकू घोंप दिया तो। डेनिस हंसने लगता है और अंशा का हाथ पकड़कर उसे उस लड़की के पास लेकर पहुंच जाता है जो कॉलेज में विक्रांत के लिए इस कदर पागल थी कि उसने विक्रांत पर रिलेशनशिप के लिए दबाव बनाने के लिए सुसाइड भी करने की कोशिश की, पर विक्रांत तो विक्रांत था। विक्रांत किसके दबाव में आने वाली पार्टी नहीं थी। वही गेम्स रूम में मेड आलू और बेबीज को लेकर पहुंचती है और उन चारों को छोड़कर चली जाती है। वही किया अपने प्रिंसेस काउच पर बैठी थी और वर्धन पूल बॉल खेल रहा था। किया ने भी येलो कलर का प्रिंसेस गाउन पहना था और वर्धन ने रॉयल ब्लू कलर का कोट पहना था। वो और आलू मैच हो रहे थे। अंशा ने आलू को पहले ही समझा कर लाई थी, उसको आगे से झगड़ शुरू नहीं करना है और अगर किया उसे कुछ बोले तो उसकी शिकायत उसके बड़े भाई से कर देनी है। आलू अपनी क्यूट सी आवाज़ में किया और वर्धन को हेलो बोलती है, पर दोनों कोई रिस्पांस नहीं देते। सैंडी अपनी भाषा में आलू से बोली, म्याऊं म्याऊं म्याऊं, ये तो वही घमड़ी लड़की है जो हमें होटल के प्ले एरिया में मिली थी। आलू सैंडी की बात सुनकर बोली, हाँ जे वही ममंडी घमंडी लड़की है और जे डैडी के फ्रेंड की बेबी है। पेप्सी आलू की कमर पर चेहरा रब करते हुए अपनी भाषा में बोला, भौं भौं।
हूँ। आलू बाबू तुम डरो मत, बड़े भैया हैं। किया एटीट्यूड में अपने प्रिंसेस काउच से खड़ी होकर आलू से बोली, ए मोटी भैंस का देख रही है। आलू अपने लिए मोटी भैंस सुनकर गुस्सा हो जाती है। वैसे आलू अकेले ही काफ़ी थी किया को सबक सिखाने के लिए, पर अंशा ने जैसा उसको समझाया था, वो किया को एक बार माफ करके बोली, हम पुलनी बातें भूल कर दोस्त बन जाते हैं। किया अपने खुले बालों को बड़े स्टाइल से पीछे करते हुए बोली, मैं तुम जैसी मोटी भैंस से दोस्ती नहीं करने वाली। किया सिंघानिया की क्लास है और तुम जैसी मोटी भैंस को अपनी दोस्त बनाकर मैं अपनी क्लास गिर नहीं सकती। किया की बात सुनकर बेबीज का दिमाग खराब हो गया था। आलू सिर्फ विक्रांत और अंशा के लिए ही खास नहीं थी, वो बेबीज के लिए भी बहुत खास थी। आलू बेबीज का भी दिल का टुकड़ा थी। विक्रांत और अंशा की तरफ उन तीनों ने भी पूरे नौ महीने आलू के लिए बेसब्री से इंतजार किया था। मैंगो ने गुस्से में एक कदम उठाया ही था, आलू उसके माथे पर हाथ रखकर मान करती है। किया आलू को मोटी भैंस लगातार बोले जा रही थी। आलू पूल बॉल खेल रहे वर्धन के पास जाकर बोली, मेले को किया मोटी भैंस बोल रही है। वर्धन अपनी नज़र उठाकर क्यूट आलू को देखता है और अपनी कोल्ड वॉइस में आलू से बोला, मेरे बहन ने क्या गलत कहा, तुम मोटी भैंस हो तो हो। वर्धन ने ये बात इतनी पत्थर दिल बना कर बोली कि आलू के आंसू निकल गए और आलू विक्रांत की ही बेटी थी, किसकी सुना कर रहा जाना उसकी आदत नहीं थी। आलू गुस्से में वर्धन के पेट में अचानक ही दो तीन पंच मार कर बोली, यू डोंकी मेले को मोटी भैंस बोला, तुम डोंकी और तुमली बहन मोकी। वर्धन अपनी सर्द निगाहों से आलू को ही देख रहा था। आलू के नाजुक हाथों के पंच से वर्धन को कोई फर्क नहीं पर पर उसका ईगो हॉट हो गया था। आलू ने अपने लेफ्ट हैंड में चॉकलेट पकड़ी हुई थी। वर्धन गुस्से में आलू से उसकी चॉकलेट लेकर फर्श पर फेंककर गुस्से में दांत भींच कर बोला, यू स्टूपिड गर्ल, तुमने वर्धन सिंघानिया पर हाथ उठाया। आलू गुस्से मुंह फूल कर बोली, तुम्हारी मिम्मत हिम्मत कैसे हुई आलू ओबाय से पंग लेने की, मैं तुम्हें उठाकर मटक दूंगा, यू डोंकी एंड मोकी के ब्रदर। किया आलू को मारने के लिए आ गया तो पेप्सी किया का गाउन पकड़ लेता है और खींचने लगता है और मैंगो आलू को पीछे करके खुद वर्धन के सामने आकर गुस्से से घूरने लगता है। वर्धन मैंगो की गुस्से से लाल आंखें देखकर कोल्ड वॉइस में बोला, बड़ी बिल्ली अपनी ये गुस्से से लाल आंखें देखकर किसी और को डरना, वर्धन सिंघानिया किससे नहीं डरता। मैंगो अपनी भाषा में दहाड़ते हुए वर्धन से बोला, मैंगो ओबरॉय भी किससे नहीं डरता, अगर मेरी आलू को फिर से कुछ बोला तो कच्चा खा जाऊंगा। वर्धन और मैंगो एक दूसरे को बुरी तरह से घूर रहे थे। वही पेप्सी किया का गाउन खींचकर परेशान करने में लगा था।
सैंडी आलू के सिर पर बैठकर उसके माथे पर किस करके उसके गुस्से को शांत करवाने की कोशिश कर रही थी। वहीं नीचे हॉल में पार्टी बड़ी जोरों शोरों पर चल रही थी। सब कपल डांस कर रहे थे। वही अंशा और विक्रांत भी एक दूसरे को बाहों में लेकर रोमांटिक सॉन्ग पर डांस कर रहे थे। वही डांस के बाद सब डिनर करने लगते हैं। सेलिना और अंशा बच्चों को देखने जाती हैं। जैसे ही सेलिना गेम्स रूम का डोर खोलती हैं तो अंदर का हाल देखकर उसकी आंखें हैरानी से फट जाती हैं। आलू वर्धन के पेट में पंच कर रही थी और पेप्सी किया का गाउन खींच रहा था और मैंगो और सैंडी एक कोने में खड़े होकर मुस्कुरा रहे थे। वही अंशा जैसे गेम्स रूम के अंदर आती हैं तो अंदर का नज़ारा देखकर जोर से चिल्लाती है, आलू, पेप्सी पेप्सी। तो अंशा की आवाज़ सुनकर किया का गाउन छोड़ देता है, पर आलू अभी भी वर्धन के पेट में अपने नाजुक हाथों से पंच मार रही थी। अंशा तेज कदमों के साथ आलू के पास आती है और आलू को वर्धन से दूर करके जोर से डांटती है, आलू ये सब क्या बदतमीजी है, वर्धन आपसे बड़ा है ना, फिर आप उसके ऊपर हाथ कैसे उठा सकती हो। फिर अंशा आलू को साइड करके वर्धन को अपने गले लग लेती हैं और उसके बालों पर किस करके बोली, वर्धन बेटा तुम्हें ज़्यादा चोट तो नहीं लगी ना? आलू के चेहरे के एक्सप्रेशन से वर्धन को महसूस होता है अंशा उसको प्यार कर रही है। ये बात आलू को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही। वर्धन रहस्यमय मुस्कान मुस्कुराते हुए अंशा की कमर को अपने दोनों हाथों से होल्ड करके दर्द से कराहते हुए बोला, हाँ आंटी पेट में बहुत दर्द हो रहा है। अंशा वर्धन की बात सुनकर उससे दूर होकर उसका पेट सहलाते हुए प्यार से बोली, ओ मेरा बच्चा। आलू अंशा को किस और को प्यार करते देखकर चिढ़ जाती हैं। वही किया भागकर अपनी मोम के पैरों से लिपट जाती हैं और रोते हुए आलू और पेप्सी की शिकायत करने लगती हैं। मोम इस हारी आंखों वाली लड़की ने अपने डोंगी छे मेले को काटने को बोला। सेलिना किया को गोद में ले लेती हैं और किया को चुप करवाने लगती हैं। वही अंशा का वर्धन के गालों पर किस करके उसका हाल पूछ रही थी। ये सब अब आलू से बर्दाश्त नहीं हुआ और वो गला फाड़कर रोने लगती है। आलू को रोता देख अंशा बिना सच्चाई जाने उसके ऊपर बुरी तरह से चिल्ला कर पड़ती है। अंशा के चिल्लाने से आलू बुरी तरह से डर जाती है और आलू भाग कर मैंगो की पीठ में चेहरा छुपा कर रोते हुए बोली, मम्मा मेले को पार नहीं करती, मैं डैडी छे मम्मा की शिकायत करूंगा, एक की चार लग कर बोलूंगा। आलू की धमकी सुनकर अंशा को होश आया कि अभी अभी उसने किसके ऊपर चिल्लाया है। आलू ने अगर इस बारे में विक्रांत को बता दिया तो बच्चों की लड़ाई में उसकी बैंड बाजा जाएगी। अंशा वर्धन को छोड़कर तेज कदमों के साथ आलू के पास आकर उसके सिर पर हाथ फेर कर प्यार से बोली, आलू बाबू सॉरी, पर आपने गलती की इसलिए मैं आप पर चिल्लाए। आलू बाबू प्लीज़ आप अपने डैडी को कुछ मत बताना। आलू रोते हुए बोली, ए अब तो मैं डैडी को बताऊंगा, आपने मेरे पल चिल्लाया और मेरी जगह ईच डोंकी को पार किया। पेप्सी और सैंडी भी अंशा को घूर रहे थे। अंशा की आलू को जबरदस्ती अपनी गोद में लेकर बोली, आलू बाबू मम्मा सॉरी बोल रही हैं ना। पर आलू कहाँ मानने वाली थी। सेलिना किया को अपनी गोद से उतरकर वर्धन के पास जाने को बोलती हैं और खुद अंशा और आलू के पास आती हैं। सेलिना आलू के बालों पर किस करके प्यार से बोली, अलीशा बेबी मैं किया और वर्धन की तरफ से सॉरी बोलती हूँ, अब प्लीज़ चुप हो जाओ। अजी आलू भी आलू थी, अब वो कहाँ मानने वाली थी। अब तो आलू विक्रांत की गोद में जाकर ही चुप होने वाली थी। वही वर्धन को आलू की कमजोरी पता चल गई थी। वर्धन किया को अपने गले लगकर कोल्ड वॉइस में बोला, किया तुम चिंता मत करो, इस हारी आंखों वाली मोटी भैंस लड़की को अब मैं बताता हूँ वर्धन सिंघानिया और किया सिंघानिया से पंग लेने का क्या अंजाम होता है। किया अपने भाई की बात सुनकर खुश हो जाती है। वहीं जब काफ़ी देर तक अंशा और सेलिना नीचे बच्चों को डिनर के लिए लेकर नहीं आती तो अभय एक सर्वेट को उनको बुलाने के लिए भेजता है। वहीं बार काउंटर पर तीनों दोस्त बैठकर रेड वाइन पी रहे थे। डेनिस अभय से पूछता है, अभय तुम्हारी और सेलिना की लव मैरिज है या अरेंज मैरिज? अभय टेढ़ी स्माइल करते हुए बोला, यार डेनिस ना मेरी लव मैरिज है और ना अरेंज मैरिज, मेरी तो जबरदस्ती वाली मैरिज है। अभय की बात सुनकर डेनिस जोर से हंसते हुए बोला, हम तीनों दोस्तों को नसीब में ना लव और ना ही अरेंज मैरिज है, हम तीनों दोस्तों के नसीब में जबरदस्ती वाली मैरिज है। विक्रांत डेनिस की बात सुनकर कोल्ड वॉइस में बोला, मैंने कब अंशा से जबरदस्ती शादी की, उसने अपनी मर्जी से मुझे शादी की थी। डेनिस हंसते हुए बोला, भाई अंशा को पता होता सहारे में आप हैं तो आपको जबरदस्ती ही अंशा से शादी करनी पड़ती। अभय अपने बालों में हाथ फेर कर बोला, यारों अच्छी और संस्कारी लड़कियां हम अमीर लड़कों से दूर ही भागती हैं, वो हमें ठरकी और लड़की बात समझती हैं। अब मेरी सेलिना को ही देख लो, शादी के लिए इस औरत ने मुझे अपने आगे पीछे बहुत घूमाया, बड़ी मुश्किल से सेलिना को मैंने अपना बनाया था। डेनिस वाइन का सीप लेकर अपने फ़ोन में उर्वशी और डैनियल की फ़ोटो देखकर बोला, यार मेरा भी यही हाल था। अभय विक्रांत से टेढ़ी स्माइल करते हुए पूछता है, ब्रो तुम्हें आसमान की अप्सरा कहाँ से मिल गई?
विक्रांत एक्सप्रेस लेस फेस के साथ बोला, मुझे भी अपनी वाली इस धरती पर मिली है। डेनिस मुस्कुराते हुए बोला, अब है यार भाई की लव स्टोरी बड़ी अजब गजब है, कभी इत्मीनान से बताऊंगा। वही कुछ देर बाद सेलिना और अंशा बच्चों के साथ नीचे आती हैं। आलू विक्रांत को देखकर और भी ज़्यादा दहाड़े मार मार कर रोने लगती हैं और अंशा की गोद में छटपटने लगती हैं। अंशा से आलू जब संभालती नहीं है तो वो उससे नीचे उतर देती है। आलू भागते हुए विक्रांत के पास जाकर रोते हुए बोली, डैडी मम्मा मेले को पार नहीं करती। अंशा अपने मन में बोली, मेरी बेटी कितनी चुड़ैल है, अपनी माँ की ही बैंड बजवाना चाहती है। विक्रांत अपनी चेयर से खड़ा होकर आलू को गोद में लेकर प्यार से बोला, मम्मा ने क्या किया? आलू क्यूट फेस बनाकर रोते हुए बोली, मैं आपके कान में बताऊंगा। फिर आलू विक्रांत के कान में बोलने लगती है। वही अंशा बस आलू को अपनी चुगली लगते हुए देखा रही थी। अंशा बेबी से बोली, अरे नालायक, तुम तीनों खड़े होकर क्या देख रहे हो? जाकर उस भालू को मेरी चुगली करने से रोका। मैंगोको को घूरते हुए बोला, आपके साथ तो यही होना चाहिए, आपने मेरे आलू को बिना सच जाने डांट, मुझे आपसे बात नहीं करनी। पेप्सी और सैंडी भी मुंह बना लेते हैं। वही आलू की बात सुनकर विक्रांत अंशा को अपनी सर्द निगाहों से घूरता है। अभय सेलिना से पूछता है, आलू क्यों रो रही है? तो सेलिना बोली, वो बच्चों में आपस में झगड़ा हो गया था। अभय आलू के सिर पर हाथ फेर कर बोला, अलीशा बेबी आप रोना बंद करो, मैं किया और वर्धन को डांटूगा। विक्रांत उस पर अंशा से कुछ नहीं पूछता। फिर वो लोग डिनर करने लगते हैं और वर्धन जान पूछ कर अंशा के हाथों से खाना खाता है। आलू जो विक्रांत की गोद में बैठी थी वो बुरी तरह से चिढ़ रही थी। विक्रांत और उसके बच्चे अंशा के पीछे ओप पजेसिव थे। अंशा पर वो लोग अपना ऐसा हक समझते थे कि अंशा किसी दूसरे को अपना थोड़ा सा भी प्यार नहीं दे सकती थी। विक्रांत और उसके बच्चे अंशा के प्यार और केयर पर बस अपना ही हक समझते थे। वही विक्रांत भी अंशा को वर्धन को अपने हाथों से खाना खिलाते हुए देख रहा था। आलू विक्रांत के कान में बोली, डैडी आप देख रहे हो, मम्मा मेरा हिस्से का पार स्मोकी के भाई डोंकी को दे रही है। विक्रांत आलू के बालों पर किस करके बोला, आलू बाबू तुम चिंता मत करो, तुम्हारी मम्मा की अक्ल तो मैं आज रात ठीक ने लग दूंगा। वही डेनिस अंशा के कान में धीरे से बोला, अंशा भाई आज रात तुम्हारा भरता बनाने वाला है।
अंशा डैनिस की बात सुनकर मासूम चेहरा बनाकर बोली, जीजू आप देख रहे हो ना, दोनों बाप बेटी गलती खुद करते हैं और बैंड मेरी बाजते हैं। डेनिस तो डिनर करने से ज़्यादा हंस रहा था। वही वर्धन आलू को चिढ़ाने के लिए अंशा के गाल पर किस करके बोला, आप बहुत अच्छी हैं। ये देखकर आलू के सब्र का बंद टूट जाता है और वो चिल्लाते हुए वर्धन से बोली, यो डॉन की मेली मम्मा छे दूर लहो, मेली मम्मा बच मेले को पार कर छकती हैं और बच मेले को ही खाना खिला छकती हैं। अंशु बच मेली मम्मा हैं। अभय और सेलिना आलू को अंशा के लिए इतना पजेसिव देखकर हैराने थे। डेनिस अभय और सेलिना के हैरानी वाले एक्सप्रेस देखकर बोला, बाप बेटी से भी ज़्यादा पजेसिव हैं। विक्रांत इस वक्त शांत बैठा था क्योंकि ये बच्चों का मामला था और उसको अपने बच्चों पर पूरा विश्वास था कि उसके बच्चे पीट कर आने वाले नहीं बल्कि पीट कर आने वाले हैं। विक्रांत को पता था आलू और सैंडी गुस्सा आ गया तो सामने वाला को छोड़ती नहीं है। वही पेप्सी और मैंगो बस सीरियस सिचुएशन में ही सामने वाले पर हमाल करते थे, पर आलू और सैंडी हर किसी को पीट दिया करती थी। च 414 हब्बी आपने तो मेरा दिल जीत लिया। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट ज़रूर करें, बुक को रेटिंग भी ज़रूर दें। विक्रांत आलू को शांत करता है। वही वर्धन एक बार फिर से अंशा के गाल पर किस करके बोला, आप बहुत अच्छी हैं, क्या आप मेरे साथ रहेंगी? आलू जो अभी विक्रांत के साथ करने से थोड़ी सी शांत हुई थी, पर वर्धन की बात सुनकर वो इस बार बौखला गई। आलू चिल्लाते हुए बोली, यू डॉन की मेले मम्मा छे दूल हो जा। पर वर्धन को तो आलू का खून जालने था। वर्धन अंशा के कंधे पर किस करता है। आलू गुस्से में चिल्लाते हुए विक्रांत की गोद से जंप करके भागते हुए अंशा के पास जाती है और वर्धन के बालों को अपने छोटे छोटे हाथों में भर कर खींचते हुए बोली, अंशु मेली मम्मा है, मेली मम्मा। आलू गुस्से में वर्धन की गोद में चढ़ जाती है और वर्धन के गाल पर बाइट करके बोली, मेली मम्मा बस मेले को पार कर छकती है, तूने मेली मम्मा को किचकलने की हिम्मत कैसे की? मैं तेले को दांत जांच छे माल देगा। आलू एक बार और वर्धन के गाल पर बाइट कर लेती है। वहां बैठा हर एक इंसान आलू के इस बिहेवियर से हैरान था। अंशा आलू को जल्दी से अपनी गोद में लेकर अपने सीने से लगकर प्यार से बोली, आलू बाबू मैं बस आपकी मम्मा हूँ, मैं बस आपको प्यार करती हूँ। आलू अंशा के सीने से लगकर फूट फूट कर रोने लगती है। आप बच मेली मम्मा हो, आपको ईच डोंकी को पार कर रही हो। वही आलू के दांतों के निशान वर्धन के गाल पर दिख रहे थे और आलू ने पूरी ताकत से वर्धन को बाइट किया था, जिस वजह से वर्धन के गाल के बाइट मार्क से हल्का सा खून भी निकल रहा था।
ये देख सेलिना भागकर आती हैं और वर्धन को चेयर से खड़ा करके अपने सीने से लग लेती हैं। अभय तो अब भी आलू को ही हैरानी से देखा रहा था, उसने किस भी बच्चों को अपनी माँ के पीछे दीवाना होते हुए नहीं देखा। अभय विक्रांत से हैरानी भरी आवाज में पूछता है, ब्रो क्या खाकर पैदा किया है इस क्यूट जंगली भालू को? मेरे बेटे को कोई एक उंगली भी टच करे तो ये उसको छोड़ता नहीं है, और तुम्हारी बेटी ने तो मेरे बेटे को ही ढा लिया। विक्रांत टेढ़ी मुस्कान मुस्कुराते हुए बोला, हम दोनों हस्बैंड वाइफ ने कुछ स्पेशल खाकर अपने अपनी बेटी को पैदा किया था, तो मेरी बेटी को इतना खूंखार होना ही था। विक्रांत वर्धन को अपने पास बुलाता है। सेलिना वर्धन को विक्रांत के पास जाने को बोलती है। वर्धन विक्रांत के पास जाता है। विक्रांत वर्धन के गाल पर आलू के दांतों के निशान देखकर हैं और फिर वर्धन के गाल पर हाथ रखकर शांत आवाज में बोला, आलू अपनी मम्मा को लेकर बहुत ज़्यादा ओवर पजेसिव हैं। वो अपनी मम्मा के लिए कुछ भी कर सकती हैं, यहाँ तक कि अपने डैडी से भी लड़ जाती हैं। तो अगली बार उसकी मम्मा के करीब मत जाना, वरना आलू क्या कर जाएंगी मैं भी नहीं बताता सकता। अब जाकर फर्स्ट स्टेट ले लो। वर्धन एक नज़र विक्रांत को देखकर शांत आवाज़ में मुस्कुराते हुए बोला, अंकल मर्द को दर्द नहीं होता। विक्रांत वर्धन की बात सुनकर एक आईब्रो इरेज करके बोला, बेटा अभी तुम्हारे मर्द बनाने में कुछ वक्त बाकी है, अपनी मोम के साथ जाओ। सेलिना वर्धन को अपने साथ ले जाती है। वही किया आलू का जंगली भालू रूप देखकर घबरा गई थी। आलू अंशा के सीने से लगकर रोए जा रही थी और बस एक बात बोल रही थी, आप मेरी मम्मा हो, आपका पाल बच मिला है। अभय को समझ नहीं आ रहा था आखिर इन बच्चों में ऐसा भी क्या हो गया कि ये तीनों ऐसा बिहेव कर रहे हैं। अभय को अपनी बेटी के बारे में पता था कि किया को उसके लाडल प्यार ने बिगाड़ा दिया था, वो अभी से घमंडी बन गई थी, तो अगर वो किया से पूछेगा क्या हुआ था तो वो सच नहीं बनाएगी। अभय का सिर अपने बच्चों की वजह से अपने बेस्ट फ्रेंड के सामने झुक गया था। अभय ने क्या सोचकर पार्टी रखी थी और उसके बच्चों ने क्या कर डाला। विक्रांत अपनी चेयर से खड़ा होकर बोला, अभय अब हम चलते हैं। अभय को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा रहा था जो कुछ भी बच्चों के बीच हुआ। अभय वर्धन और किया की तरह से विक्रांत को सॉरी बोलता है। विक्रांत शांत आवाज में बोला, इट्स ओके, मुझे पता है। फिर विक्रांत और अंशा अपने बच्चों के साथ अभय के घर से निकल जाते हैं। वही अभय डेनिस से बोला, यार तुम तो सुबह जाना। डेनिस अपनी चेयर से खड़ा होकर बोला, अभय अगर मैं घर नहीं पहुंचा तो मेरा बेटा मेरी बैंड बाजा देगा, मेरा बेटा भी मेरे पीछे पागल है, जब तक मेरी डांट नहीं खा लेता तब तक खान नहीं खाता, मैं फिर कभी अपनी फैमिली के साथ आऊँगा। अभय ओके बोलता है। फिर डेनिस वहां से सीधे एयरपोर्ट के लिए निकल जाता है। वही अभय किया को अपनी गोद में लेकर अपने रूम में चला जाता है। वही कार में अंशा को दोनों बाप बेटी घूर रहे थे। विक्रांत अंशा से कोल्ड वॉइस में बोला, तुमने बिना सच्चाई जाने आलू को क्यों डांट? अंशा मासूम चेहरा बनाकर बोली, अब हो गई गलती। आलू अंशा के गाल पर बाइट करके बोली, आपने उच्च डोंकी को कू पार किया। अंशा अपना गाल सहलाते हुए बोली, अब हो गई गलती, मैं आप दोनों बाप बेटी की तरह समझदार नहीं हूं ना, इसलिए मुझे हो गई गलती। वही विक्रांत की गोद में बैठ पेप्सी अंशा को घूरते हुए बोला, मम्मा आपको पता है, उस मोटी लड़की ने और उसके भाई ने आलू को मोटी भैंस बोला। फिर पेप्सी अंशा को सब कुछ बता देता है। सच जानकर अंशा आलू को अपनी बाहों में कसकर ड्राइवर से बोली, कार सिंघानिया मेंशन की तरह मोड़ लो, उन दोनों बदतमीज बच्चों को मैं बताऊंगी मेरी बेटी को मोटी भैंस बोलने का क्या नतीजा होता है। ड्राइवर एक बार विक्रांत की तरफ देखकर पूछता है, क्या करना है? तो विक्रांत उसको होटल चलने को बोलता है। अंशा विक्रांत को बस कुछ बताती है। विक्रांत अंशा और आलू के बालों पर किस करके बोला, स्वीटहार्ट ये बच्चों की लड़ाई है, इसमें हम बड़ों को नहीं पड़ना चाहिए। बचपन में बच्चे बहुत कुछ नासमझी में करते हैं, पहले लड़ते हैं और फिर दोस्त बन जाते हैं। तो हमें अपनी आलू को इतना स्ट्रांग बना है कि उसको कभी किसी हेल्प की ज़रूरत ना पड़े, वो अपनी लड़ाई के लिए लड़ सके। जैसे मेरी आलू ने आज उन दोनों बहन भाई को दिन में तारे देख दिए। तुमने शायद किया कि आंखों में आलू के नाम का खौफ नहीं देखा, और उस छोटे शैतान को तो आलू ने अच्छे से बात दिया कि आलू को कामजोर लड़की नहीं है। अब इस बात को और मत बढ़ाओ, क्योंकि इन सब का आलू के दिमाग पर भी असर पड़ सकता है, और मैं अपनी बेटी के लिए एक हेल्दी माहौल चाहता हूँ। अंशा विक्रांत की बात सुनकर इम्प्रेस होकर बोली, हब्बी आपने तो मेरा दिल जीत लिया। आप एक अच्छे हब्बी होने के साथ एक बहुत अच्छे डैड भी हैं। मैं और मेरे बच्चे बहुत लकी हैं। विक्रांत अंशा को देखकर टेढ़ी स्माइल करते हुए बोला, स्वीटहार्ट अगर ऐसा है, अब अपने हब्बी को उसकी समझदारी के लिए इनाम भी दे दो। अंशा विक्रांत की बात सुनकर आलू से बोली, आलू बाबू आपके डैडी किस मांग रहे हैं, दे दूं क्या? आलू इस वक्त अंशा के लिए ओवर पजेसिव हो चुकी थी। इस वक्त तो वो अंशा का प्यार अपने डैडी से भी नहीं बांटने वाली थी।
आलू जो अंशा से बंदर के बच्चे की तरह चिपक कर बैठी थी, वो अपनी क्यूट आवाज़ में बोली, आप मेरी मम्मा हो, आप बच मेले को पार करो, डैडी को किछि पछी दे देगा, आप मेले को किछि दो। अंशा और विक्रांत आलू की बात पर हंसने लगती है। वहीं दूसरी तरफ अभय के मेंशन में सेलिना ने दोनों बच्चों को सुला दिया था। वो बच्चों को सुलाकर जैसे ही रूम में आती है तो अभय को बेड पर बैठकर लैपटॉप में कुछ देखते हुए देखती है। वहीं सेलिना गुस्से में अभय से बोली, अभय आपके दोस्त ने अपनी बेटी को जरा भी अकल और बदतमीज नहीं सीख रखी, उस पीडीसी लड़की ने कैसे मेरे बच्चे के गाल पर काट। अभय लैपटॉप का स्क्रीन को सेलिना की तरफ करता है, उसमें गेम्स रूम का फुटेज चल रहा था। अभय सेलिना से कोल्ड वॉइस में बोला, तो अपने बच्चों की हरकत देखकर तुम्हारा क्या कहना है? सेलिना देखती है, आलू तो सब कुछ भूल कर किया से दोस्त बनाने को बोल रही थी, वो किया ही थी जिसने आलू के साथ बदतमीजी की। सेलिना अपने बच्चों की हरकत देखकर धीमी आवाज में बोली, अभय किया और वर्धन से गलती हो गई, वो बच्चे ही हैं। अभय लैपटॉप बंद करके बोला, तुम्हें पता है विक्रांत ओबरॉय कौन है और कैसा है? विक्रांत ओबरॉय एशिया का नंबर वन बिजनेसमैन और जयपुर का क्राउन प्रिंस है और उसका बिजनेस वर्ल्ड के बाकी देशों में भी फैल हुआ है। और विक्रांत ब्रो का गुस्सा तो ऐसा है कि अच्छे अच्छे को खाक करके रख देता है। किया और वर्धन को अपनी बेटी के साथ बदतमीजी करने पर भी बस इसलिए माफ़ कर दिया क्योंकि ये मेरे बच्चे हैं, वरना अपनी बेटी के बेइज्जती के बदल विक्रांत ब्रो बच्चों के बाप को बर्बाद कर देता। विक्रांत ब्रो की डिक्शनरी में माफ़ नाम का शब्द नहीं है, तो अपने दोनों लाडल को अच्छे से समझ दो, अगली बार आलू को साथ ऐसा ना करें और हम कल आलू से मिलने चलेंगे और तुम्हारे दोनों लाडले आलू से अपनी गलती की माफ़ी मांगेंगे, और अगर मेरी बात किया और वर्धन ने नहीं मानी तो मुझे उन दोनों को बोर्डिंग स्कूल भेजना पड़ेगा। सेलिना बोर्डिंग स्कूल का नाम सुनकर घबरा जाती है और अभय से बोली, मैं बच्चों को मान लूंगी, प्लीज़ तुम फिर से बोर्डिंग स्कूल का नाम मत लेना। वहीं दूसरी तरफ विक्रांत और अंशा भी होटल पहुंच चुके थे। विक्रांत ने अंशा के लिए एक सरप्राइज प्लान किया था, पर आलू अंशा से पागल दीवाने की तरह चिपकी हुई थी। वो आज तो अंशा से बिल्कुल भी दूर नहीं होने वाली थी और विक्रांत ने भी कोशिश नहीं की। इस वक्त आलू को अंशा की ज़्यादा ज़रूरत थी। अंशा चेंज करके आलू को चेंज करवाती है और विक्रांत भी चेंज करके अंशा और आलू के पास आकर लेट जाता है।
अंशा आलू को स्टोरी सुनने लगती है। आलू अंशा के होठों पर किस करके क्यूट आवाज़ में बोली, आई लव you मम्मा। अंशा आलू को अपनी बाहों में भर कर बोली, आई लव you to आलू मेरे भालू। विक्रांत आलू को अंशा पर प्यार लूटते देखकर आलू से बोला, आलू बाबू डैडी को कौन प्यार करेगा? आलू अंशा की गर्दन में चेहरा छुपा कर बोली, आपको मैंगो पार करेगा, मैं बस अपनी मम्मा को प्यार करूंगा। विक्रांत आलू की क्यूट हरकत पर हंसने लगता है, फिर वो सो जाते हैं। च 415 sweetheart ready to surprise. Please ज़्यादा से ज़्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट ज़रूर करें, बुक को रेटिंग भी ज़रूर दें। वही आधी रात का वक्त था। विक्रांत आंखें खोलकर अंशा को देखता है। आलू अब भी अंशा के ऊपर चढ़कर सो रही थी। विक्रांत अंशा के माथे पर किस करता है। अंशा विक्रांत के किस करने से नींद में मुस्कुराने लगती है। विक्रांत आलू की पीठ को सहलाते हुए अपने मन में बोला, इस अभय के बेटे की वजह से मेरा आज का प्लान चौपट हो गया। अगर सब कुछ सही रहता तो इस वक्त आलू की जगह मैं अंशा के ऊपर होता। विक्रांत से खुद पर कंट्रोल नहीं हो रहा था, और होगा भी क्यों, आखिर विक्रांत और अंशा अपने हनीमून पर आए थे और हनीमून पर तो कपल ऑल टाइम रोमांस करते हैं, और विक्रांत को यहाँ तड़पना पड़ रहा था। विक्रांत आलू को धीरे से अंशा के ऊपर से उठाने की कोशिश करता है, तभी विक्रांत के कानों में आलू की नींद भरी आवाज़ पड़ती है, डैडी आपने को को मम्मा से दूर कर रहे हो। विक्रांत को यकीन नहीं हो रहा था, उसकी कुंभकर्ण बेटी नींद में से जाग गई। विक्रांत प्यार से बोला, आलू बाबू मैं तो बस आपको बेड पर ठीक से सोला रहा था। आलू विक्रांत से बोली, तुप तुपा मेले को मेली मम्मा के ऊपर ही लेट दो वरना। विक्रांत आलू को अपनी गोद में लेकर प्यार से बोला, आलू बाबू मुझे आपकी मम्मा को प्यार करना है, तो आप प्लीज़ बेबीज के पास जाकर सो जाओ। आलू अपनी हरी आंखें आधी खोल कर बोली, आपको पता है ना, अंशु मेरी मम्मा है, तो अंशु को बच मैं पाल कर छकता हूँ और अंशु भी बच मेले को पार कर छकती है। विक्रांत जिसने अभी किसी से रिक्वेस्ट नहीं की थी, वो अपनी बेटी से रिक्वेस्ट कर रहा था कि आलू उसको उसकी खरगोशनी के साथ रोमांस करने दे। विक्रांत आलू के मोटे मोटे गालों पर किस करके प्यार से बोला, आलू अपने डैडी की हालत को समझो, प्लीज़ मुझे मेरे खरगोशनी के पास आने दो। आलू अपनी आंखें टिमटिमाते हुए बोली, आपको छोटे छोटे बच्चों को परेशान करते हुए शर्म नहीं आती? मैं क्यूट आलू अपनी मम्मा के ऊपर छो रहा था।
पल आपने मेले को बच्ची कच्ची नींद छे जाग दिया। विक्रांत पहली बार मासूम चेहरा बनाकर आलू से बोला, आलू बाबू अपने बाप पर तरस खाओ, मुझे अपनी मम्मा के करीब आने दो। आलू विक्रांत का मासूम चेहरा देखकर बोली, आपकी तल चाल मेले ऊपर नहीं चलेगी, अब मेले को छोलो। विक्रांत आलू से बोला, आलू बाबू आप जो मांगोगी मैं आपको दिलवा दूंगा, पर प्लीज मुझे मेरी खरगोशनी के पास आने दो ना। आलू बिल्कुल भी मानने को तैयार नहीं थी। बेचारे विक्रांत को ही हार मानी पड़ी और वो आलू को वापस अंशा के ऊपर लेटकर बाथरूम में खुद को शांत करने चला जाता है। आधे घंटे बाद जब विक्रांत रूम में वापस आता है और अपनी जगह पर लेट जाता है और अंशा और आलू को अपनी बाहों में भर लेता है और फिर वो जाता है। वही अगली सुबह विक्रांत बेबीज को लेकर जिम चला जाता है। आज आलू देर तक अंशा के साथ सो रही थी। वही विक्रांत जब एक घंटे बाद जब जिम से लौटता है तो अंशा को रोते हुए देखता है। आलू अब भी अंशा के सीने से बंदर के बच्चे की तरह चिपकी हुई थी। अंशा विक्रांत को देखकर रोते हुए बोली, ए हब्बी मेरे इस पागल दीवाने से मुझे छुटकारा दिलवा दो, ये मुझे वॉशरूम भी नहीं जाने दे रही हैं। विक्रांत आलू को अपनी गोद में जबरदस्ती ले लेता है और अंशा बाथरूम में भाग जाती है। विक्रांत को घूरते हुए बोला, शैतान अब मम्मा को सताना बंद करो, मुझे पता है ये सब तुम अपनी मम्मा को परेशान करने के लिए कर रही हो। आलू अपने दांत दिखाते हुए बोली, डैडी आपको पता चल गया। विक्रांत आलू के मोटे मोटे गालों पर किस करके बोला, मैं आपका डैड हूँ, मुझे सब पता है, मेरा भालू कब क्या करता है। आलू क्यूट तरीके से स्माइल करते हुए विक्रांत से बोली, पल आप मम्मा को अभी नहीं बताओगे कि मैं नाटक कर रहा हूँ, जैसे मम्मा ने मेले को परेशान किया अब मैं भी करूँगा। विक्रांत आलू को घूरते हुए बोला, बस आज शाम तक तुम मेरी खरगोशनी को परेशान कर सकती हो, उसके बाद मेरी खरगोशनी मेरी होगी। आलू विक्रांत के गाल पर किस करके बोली, मेरे अच्छे डैडी। वही विक्रांत फैमिली रेडी होकर घूमने निकल जाती है। आलू पूरे टाइम अंशा के सीने से चिपकी हुई थी और साइको दीवानों की तरह बिहेव कर रही थी और अंशा बार बार रोते हुए विक्रांत से आलू को समझने को बोल रही थी। पूरा दिन इस तरह से गुजर गया। जैसे ही विक्रांत अपने होटल पहुंचे तो विक्रांत को अभय का फोन आया। वो विक्रांत फैमिली के साथ डिनर करना चाहता था। विक्रांत अभय को अपने होटल ही आने को बोलता है। वही रात के आठ बजे दोनों फैमिली होटल के चाइनीज रेस्टोरेंट के वीआईपी रूम में बैठे थे। वर्धन को देखकर आलू अंशा के सीने से एक बार फिर से चिपका कर बैठ गई थी। अभय आलू से प्यार से बोला, अलीशा बेबी अभय अंकल के पास आओ।
आलू अंशा के सीने से लगे हुए बोली, मैं अपनी मम्मा से दूर नहीं होऊंगा, ये डॉन की मेले मम्मा के बचा जाएगा। सेलिना आलू से प्यार से बोली, अलीशा बेबी हमारी तरफ देखो, आपसे किया और वर्धन कुछ कहना चाहते हैं। आलू अपनी गर्दन घुमाकर उनकी तरफ देखती है तो किया सिर झुकाकर बोली, अलीशा सोली का तुम मेरी दोस्त बनोगी। विक्रांत आलू के बालों पर किस करके बोला, आलू बाबू किया को जवाब दो। आलू विक्रांत की तरफ देखती है तो विक्रांत पलकें झपका कर आलू को किया को माफ करने को बोलता है। आलू विक्रांत की बात सुनकर बोली, ओके अब छे हम फ्रेंडलड हैं। किया आलू को एक गिफ्ट बॉक्स देती है। आलू तुरंत ही गिफ्ट खोलती है तो उसमें एक प्यारी सी डॉल थी। आलू उसको देखकर खुश हो जाती है। आलू किया को गिफ्ट के लिए thank you बोलती है। वही अभय अपने साइड में बैठे वर्धन से बोला, वर्धन तुम्हें भी आलू से कुछ बोलना है। वर्धन आलू को कुछ देर तक देखकर बोला, अलीशा आई माई सॉरी, मुझे तुम्हारे साथ बुरा बिहेव नहीं करना चाहिए था। फिर वर्धन भी आलू को एक गिफ्ट बॉक्स देता है। आलू वो गिफ्ट बॉक्स भी खोल कर देखती है, उसके अंदर एक ज्वेलरी बॉक्स निकलता है। आलू वो अंशा को देखती है। अंशा वो ज्वेलरी बॉक्स जैसे ही खोलती है तो उसके अंदर एक जलपरी वाला लॉकेट निकलता है। अंशा वो जलपरी वाला लॉकेट आलू को पहन देती है। विक्रांत वर्धन और किया को अपने पास बुलाता है। अभय किया को अपनी गोद से उतर देता है। किया और वर्धन विक्रांत के पास आते हैं। विक्रांत किया और वर्धन को अपनी गोद में बैठकर शांत आवाज में बोला, बेबी आपकी उम्र खेलने और पढ़ाई करने की है, आपकी उम्र में गुस्सा और घमंड अच्छा नहीं है, तो अगली बार किसके साथ फाइट मत करना, ओके। विक्रांत के इतना प्यार से समझने पर किया बोली, अंकल आप बहुत हैंडसम हो, मैं अब आपसे मिलने हमेशा आऊंगी। विक्रांत हाँ में सिर हिलाता है। सेलिना अंशा से बेबीज के बारे में पूछती है तो अंशा बोली, मेरे बेबीज को ना टीवी देखने का बड़ा शौक है, इसलिए वो टीवी पर अपनी फेवरेट हॉरर मूवी देखने के चक्कर में हमारे साथ नहीं आए। फिर वो सब अच्छे से डिनर करते हैं और अभय अपनी फैमिली के साथ अपने मेंशन के लिए निकल जाता है। इस वक्त वो अपनी कार में थे। वर्धन अपने मोम डैड के बीच में बैठा था और किया अपने डैड की गोद में। किया को विक्रांत बहुत पसंद आ गया था। किया अभय से बस विक्रांत की बात कर रही थी और सेलिना गुस्से में जाल रहे वर्धन को देख रही थी। सेलिना को पता था वर्धन किसके सामने झुकता नहीं था और सॉरी तो बिल्कुल भी नहीं बोलता था, पर सेलिना के बहुत ज़्यादा समझने के बाद वर्धन आलू से सॉरी बोलने के लिए मान था। वर्धन अपने मन में बोला, अलीशा ओबरॉय तुमने वर्धन सिंघानिया के ईगो को हट किया है, अब तुम देखना मैं मौका आने पर क्या करता हूँ।
वही दूसरी तरफ आलू वर्धन का दिया हुआ जलपरी का लॉकेट सैंडी को पहन देती है। आलू ने किया को तो माफ कर दिया था, पर वर्धन को उसने माफ नहीं किया था, क्योंकि वर्धन ने अंशा को प्यार कर रहा था, उसके हाथों से खाना खा रहा था, तो आलू को यही लग रहा था वर्धन उससे उसकी मम्मा छीनन चाहता है। विक्रांत आलू को सैंडी के पास लेट कर बोला, आलू बाबू अब किया या वर्धन के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है, अब सो जाओ। आलू विक्रांत से बोली, डैडी वो डॉन की मुझसे मिली मम्मा तो नहीं छीनेगा ना? विक्रांत आलू के माथे पर किस करके बोला, डैडी को होते हुए आलू से उसकी मम्मा को कोई दूर नहीं कर सकता, अब सो जाओ। विक्रांत अपने चारों बच्चों को अच्छे से ब्लैंकेट ओढ़कर रूम की लाइट बंद करके डिम लाइट जाल देता है और रूम का डोर बंद करके अपने रूम में आता है। वही अंशा हॉट सी नाइटी पहनकर ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठकर मॉइस्चराइजर लगा रही थी। विक्रांत अंशा की आंखों पर पट्टी बांधकर सेक्सुअल वॉइस में बोला, sweet heart ready to surprise. आखिर क्या है विक्रांत का अंशा के लिए सरप्राइज? जाने के लिए पढ़ते रहिए।